अगर भारत के वीरियो दाओं की बात की जाए और उसमें महराणा प्रताप का नाम ना आए तो भारती इफ्यास अधूरा है और अगर महराणा प्रताप की बात हो और उसमें उनके प्रिय घोडे का नाम ना आए तो महराणा प्रताप की कहानी अधूरी है तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे महाराणा के प्रिय घोडे चेतक के कुछ अन्नोन फैक्ट्स तो वीडियो स्टार्ट करते हैं महाराणा के समय पश्चिम भारत में घोडों की तीन लोग प्रिय नसले थी सिंडी, काठियावाडी और मारवाडी चेतक एक मारवाडी नसल का घोड़ा था मारवाडी नसल के घोड़े अपनी सूजबुच सुन्दरता और युद्ध कोशल के लिए प्रसिग थे राजपूतों के पास उस समय ऐसे 50,000 काठियावाडी घोड़े थे जिनमें चेतक का अकार 15.2 हाथों की उचाई के बराबर था अपने आक्रमक और अहंकारी सौभाओं के कारण इत्यासकार इसे अहंकारी घोड़ा भी कहते थे इन घोड़ों के लिए विशेज चारे का प्रबंद किया जाता था जो सिंद प्रांद से लाया जाता था मेवाड छेतर में गाई जाने वाली लोग गाथाओं में चेतक को नीला घोड़ा का गया है इत्यासकारों का कहना है कि चेतक की आँखों का रंग नीला होने के कारण इसे ब्लू होर्स यानी की नीला घोड़ा का जाता था अठारवी शताब्दी में प्रकाशित गाथागी जो महराणा के घोड़े के उपर लिखा गया है उसमें महराणा के घोड़े को सीतक नाम दिया गया है 1829 में प्रकाशित एनल्स एंड एंटिक्यूटी ओफ राजस्तान नामक पुस्तक में गोड़े का नाम चेटुक रखा गया है ये पुस्तक मारवाडी राजनेतिक जेम्स टॉट दौरा लिखी गई थी इसमें चेटक को नीला गोड़ा और प्रताप को नीले गोड़े का सवार कहा गया है चेटक के दो सांती गोड़े और भी थे जिनका नाम अटक और नटंक था और ये तिनों युद्ध में लड़ने के लिए प्रशिक्षित थे चेटक के वनसाज आज भी जिन्दा है जिसका नाम पदमा है राणा के गोड़े चेटक का मगबरा हल्दी काटी से दो किलो मीटर दूर पच्चिब में स्तित है यह वही स्तान है जहां चेटक की मृत्यू हुई थी स्मारक के चारो तरफ संग्राला है जो इस गोड़े की सच्ची वीरता की कहानी को दर्शाता है महानकवी शामनारण पांडे जिन्नोंने चेटक की वीरता नामक एक कविता लिखी यहां एक मात्र ऐसा गोड़ा है जिसकी वीरता और स्वामी भत्ती का पार्ट भारत के पाठ्ठे करमों में पढ़ाया जाता है तो ये थे महाराण परताप के प्री घोड़े चेतक से संबंदित कुछ रोचक तत्य और वीडियो पसंद आया तो लाइक डिस लाइक शेर सब्सक्राइब जो मरजिया है वो कर दो और बागी तो आपको पता ही है